एक समय पे जिस कंपनी की कार लेने के लिए भी कोई तैयार नहीं था, आज उस कंपनी की कार लेने के लिए हमें एक साल या डेढ़ साल, कई कई बार तो दो साल तक भी हमें इंतज़ार करना पड़ता है। आप समझ गए मैं किस कंपनी की बात कर रहा हूँ? नहीं समझे तो चलो मैं दूसरा हिंट देता हूँ। कंपनी ने दो हज़ार सत्रह से पहले एक लाख रुपए के अंदर ही अपनी कार लॉन्च की थी। अब तो आप समझ ही गए हो कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। हाँ, आप सही समझे, या टाटा मोटर कॉम की बात कर रहा हूँ। आज हम ऑटोमोबाइल की बात कर रहे हो और उसमें टाटा का नाम ना आए, ऐसा कैसे हो सकता है। आज हम किसी भी सेगमेंट के बारे में बात करें, वहाँ पे टाटा मोटर एक अच्छी पोजीशन पे हमें दिखाई देती है। वो अभी currently second largest manufacturer India में अभी बन गई है। और उसके करंट प्रोडक्ट के बारे में बात करें तो अभी टाटा हैरियर, टाटा सफारी जैसी कई गाड़ी उन्होंने सक्सेसफुली लॉन्च की है। और अभी ई वी में बात करें तो टाटा टिगोर, नेक्सॉन और अभी बात चल रही है कि अभी अल्ट्रोज भी आने ही वाली है। आपको कई बार लगा होगा कि ऐसा कैसे कर पा रही है, क्या ऐसी स्ट्रेटजी है जो हमें नहीं पता। इसे जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आगे हम ऐसे बिजनेस रिलेटेड इम्पोर्टेंट स्ट्रेटजी के बारे में बात करने वाले हैं जिससे हम अपने करंट बिजनेस में प्रॉफिट और सेल्स दोनों को बढ़ा सकते हैं। इसलिए आप इसे ज़रा भी मिस मत कीजिएगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को हमने मोस्टली दो पार्ट में डिवाइड किया है, जिससे हमें समझने में आसानी हो कि आखिर टाटा ने कौन कौन सी स्ट्रेटजी किस किस सेक्टर में लगाई है। पहला है डोमेस्टिक प्रोडक्ट और दूसरा है ई वी प्रोडक्ट। सबसे पहले हम डोमेस्टिक प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे। उसमें पहली स्ट्रेटजी है कि कस्टमर बिहेवियर। एक समय ऐसा था जब टाटा मोटर की कोई गाड़ी लेने के लिए राज़ी नहीं था, लेकिन तब टाटा ने अपनी थोड़ी स्ट्रेटजी चेंज की और कस्टमर बिहेवियर को समझा कि कस्टमर को आखिर चाहिए क्या। आज आपने टाटा की गाड़ी हर जगह पे देखी होगी, लेकिन क्या कभी आपने गौर किया है कि टाटा की गाड़ी जब दूर से ही आ रही होगी तभी आपने उसे पहचान लिया होगा? क्यों, सही कहा ना? फिर चाहे हम टाटा हैरियर के बारे में बात करें या टाटा सफारी के बारे में, हम में से सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा लोगों ने ज़िंदगी में एक बार तो सोचा ही होगा कि एक बार तो टाटा हैरियर लेनी ही है। ऐसी इच्छा आपको एक बार तो हुई होगी। ऐसा आपको क्यों लगा पता है? क्योंकि टाटा कंपनी की कोई भी कार का रोड प्रेजेंट ही इतना अच्छा होता है कि हम इसे इग्नोर ही नहीं कर सकते। कहीं पे भी टाटा हैरियर खड़ी हो या टाटा सफारी खड़ी हो या Tata punch खड़ी हो, एक बार तो आपका ध्यान जाएगा ही जाएगा। अगर नहीं जाता तो आज के बाद ज़रूर जाएगा। टाटा ने अपनी पूरी सेलिंग स्ट्रेटजी में भी थोड़ा चेंज किया है। अब आप चाहे जो भी आपका बजट हो उस सेगमेंट में आप टाटा की गाड़ियाँ ले सकते हैं।
फिर चाहे टाटा नेक्सॉन हो, Tata punch हो, यहाँ से लेके टाटा हैरियर या टाटा सफारी, आप किसी के लिए भी जा सकते हो। जैसे कि हमने पहले आगे डिस्कस किया कि टाटा ने अपने रोड प्रेजेंस के लिए बहुत ज़्यादा काम किया है और वो भी अपने सिर्फ लुक के साथ ऐसा हम बोल सकते हैं एक्सपेरिमेंट किया है कि जिससे हम वो किसी भी कंपनी के साथ वो अनबीटेबल हो गई है। अगर हम थोड़ा पास में देखें तो हम देखते हैं कि टाटा नैनो, टाटा इंडिका, टाटा विस्टा ये क्या है। अगर हम उसके सामने आज हम टाटा हैरियर, टाटा सफारी या Tata punch रखें तो कौन कहेगा कि आज से थोड़े साल पहले ये कंपनी इस गाड़ी को बना रही है और आज ये कोई यकीन ही नहीं करेगा। Strategy number two, borrowing technology and expertise. शायद आप में से कई लोग नहीं जानते होंगे कि टाटा ग्रुप के अंदर जगुआर और रेंज रोवर भी आती है। टाटा सबसे पहले सिर्फ अपने बजट कैटेगरी के लिए ही जानी जाती थी, इसलिए वो कुछ ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं कर पा रही थी। जब टाटा ने अपना गोल बदला कि अब हम मिडिल सेगमेंट से थोड़ा आगे बढ़ेंगे और इस पूरे मार्केट को हम थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे, तब उनके पास जगुआर और रेंज रोवर की जो भी टेक्नोलॉजी है उसके बारे में थोड़ा एक्सपेरिमेंट करने का उसे मौका मिला। और वह सब भी रातों रात नहीं हुआ, उसके लिए भी उन्होंने कई सालों तक पूरी मेहनत की। लेकिन उसमें भी एक दिक्कत थी कि वो जो ब्रांड थी वो सभी लग्जरी ब्रांड थी, उसकी टेक्नोलॉजी ऐसे तो उठा के नहीं यहाँ डाल सकते, क्योंकि अगर वहाँ से सीधा यहाँ पे डालोगे तो टेक्नोलॉजी की वजह से इतना ज़्यादा प्राइस बढ़ जाएगा कि यहाँ पे कोई इसे अफोर्ड ही नहीं कर पाएगा। आपने इंडिया में सुना ही होगा कि हमें सबसे अच्छा, सबसे सस्ता और टिकाऊ प्रोडक्ट चाहिए। फिर टाटा ने वही बनाने की कोशिश की और फिर टाटा मोटर ने पूरे यह मॉडिफिकेशन करके इंडियन बजट के और इंडियन मार्केट के हिसाब से एडजस्ट करके एक अपना अच्छा वाला प्रोडक्ट लॉन्च किया और इसी वजह से आज टाटा सेकंड नंबर पे आती है। और उसके ही साथ साथ टाटा की एक ख़ास बात है कि वो कभी अपने सेफ्टी के साथ ज़्यादा कुछ हम बोल सकते हैं कि एक्सपेरिमेंट नहीं किया, वो सेफ्टी फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखते हैं। इसकी वजह से ही टाटा की ब्रांड वैल्यू इतनी बड़ी हुई है। इस मामले में टाटा के ऊपर लोगों का ट्रस्ट इतना है कि इससे आगे हम कुछ बात ही नहीं कर सकते। अब हम इस वीडियो के सेकंड पार्ट में आए हैं कि टाटा ईवी यानी कि टाटा के इलेक्ट्रिक व्हीकल। अगर हम ईवी इंडस्ट्री के बारे में बात करें और उसमें टेस्ला का नाम ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि पूरी ईवी रेवोल्यूशन को लाने में टेस्ला का ही सबसे बड़ा हाथ है। फ्यूचर में शायद टेस्ला से यह टाइटल चेंज जाएगा क्योंकि अब टाटा मार्केट में आ गई है।
अभी इंडियन गवर्नमेंट और टेस्ला के बीच में थोड़ी बहुत झगड़े चल रहे हैं, इसकी वजह से टेस्ला अभी इंडिया में नहीं आ पा रही है। और इस बात का टाटा बहुत अच्छी तरह से फ़ायदा उठा रही है, क्योंकि टाटा एक के बाद एक के बाद अपना भी ई वी प्रोडक्ट लॉन्च कर रही है। इसमें गलत भी कुछ भी नहीं है, क्योंकि टेस्ला की गाड़ियाँ एनवायरनमेंट के लिए बनी ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कई जगह पे पचास डिग्री तक तापमान चला जाता है। और उसके साथ अगर हम प्राइस डिफरेंस देखें तो वो भी बहुत ज़्यादा है। अगर ई वी मैक्स के बारे में बात करें तो वो अठारह से बीस लाख रुपए की हमें यहाँ पे मिल जाएगी, लेकिन अगर हम टेस्ला का सबसे सस्ता मॉडल थ्री लेने जाएंगे तो वो भी पैंतीस लाख का बिना टैक्स के मिलेगा। और अगर हम उसमें टैक्स मिला दे तो वो कुछ सत्तर से पचहत्तर लाख रुपए तक की वह गाड़ी होती है। इससे अच्छा हम चाहे बी एम डब्ल्यू या मर्सिडीज क्यों ना ले लें, क्यों हम इस टेस्ला के पीछे भागे। Why Tata E V is so successful? आखिर टाटा के इतने इलेक्ट्रिक प्रोडक्ट क्यों सक्सेसफुल हो रहे हैं? First strategy, customer need. अगर हम दो हज़ार बाईस का रिसेंट डेटा उठा के देखें तो अभी इस साल सत्रह हज़ार आठ सौ से ज़्यादा ई वी गाड़ी बिकी है और उसमें से पंद्रह हज़ार दो सौ से ज़्यादा गाड़ी है टाटा की ही है। और इसके पिछले साल दो हज़ार इक्कीस के डेटा को एनालिसिस करें तो उसमें हमें अभी तक चार हज़ार नौ सौ चौरासी गाड़ियाँ दो हज़ार इक्कीस में बिकी थी और उसमें से तीन हज़ार पाँच सौ बत्तीस टाटा की गाड़ियाँ थी। अगर हम पिछले साल से इस डेटा को कंपेयर करें तो उसमें हमें तीन सौ इकतीस परसेंट की हमें ग्रोथ देखने को मिलती है। जब टाटा को अपना ई वी प्रोडक्ट बनाने के लिए गवर्नमेंट से पूरा कॉन्ट्रैक्ट मिला तब टाटा ने इसका भरपूर फ़ायदा उठाया और पूरा एनालिसिस किया कि आखिर इंडियन बजट में और इंडियन एनवायरनमेंट में हमें क्या सूटेबल है और ऐसा क्या हम हम गवर्नमेंट और कस्टमर को प्रोवाइड करें जिससे कस्टमर सेटिस्फेक्शन बढ़े। क्योंकि आपको पता है कि टाटा कस्टमर सेटिस्फेक्शन के लिए और सेफ्टी के लिए तो जाना ही जाता है। टाटा ने सबसे पहले अपनी ई वी टीगोर लॉन्च की थी। उसकी रेंज हम बोल सकते हैं कि थोड़ी कम थी, एक सौ पचास किलोमीटर की थी। तभी टाटा को पता चला कि ये रेंज बहुत ज़्यादा कम है, इसलिए हमें इस रेंज को बढ़ाना पड़ेगा। तब उन्होंने मार्केट में सर्वे किया और पता किया कि, कि इंडियन मार्केट में हमें कितनी रेंज चाहिए होगी। तब उन्हें पता चला कि यहाँ पे दो सौ पचास किलोमीटर से तीन सौ किलोमीटर तक अगर रेंज होगी तो सब लोगों के लिए सूटेबल होगा। लेकिन उसमें भी कैच है, क्योंकि यहाँ इंडिया में सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा मिडिल क्लास लोग हैं जिनका कार बाय करने का बजट दस से पंद्रह लाख रुपए ही होता है, इससे ज़्यादा वो स्पेंड नहीं कर पा रहे। इसलिए उसे प्राइस भी इसी तरह से डिसाइड करना चाहिए कि यह पूरा इसके अंदर ही आ जाए।
इसलिए टाटा ने जब अपना नेक्सॉन ई वी लॉन्च किया वो काफ़ी बोल सकते हैं अट्रैक्टिव प्राइस में था, इसलिए वो पूरा सक्सेसफुल हो गया। Umbrella effect. अगर हम ई वी सेगमेंट के बारे में बात करें तो यहाँ पे कई सारी कंपनियाँ इसलिए फेल हो जाती है क्योंकि उसे सब कुछ काम खुद से ही करना पड़ता है और उसमें बहुत ज़्यादा पैसे और रिसोर्सेज लग जाते हैं। इसलिए कई सारी कंपनियाँ इस सेगमेंट में बहुत ज़्यादा समय तक टिक नहीं पाती। लेकिन यहाँ पे भी टाटा का पूरा अम्ब्रेला इफेक्ट काम आता है, क्योंकि अगर हम दूसरी कंपनी के बारे में बात करें तो इतना सारा पैसा और इतने सारे रिसोर्सेज लगाने के बाद भी वह कंपनी सक्सेसफुल होगी या नहीं, इसका कोई भी कंफर्मेशन नहीं होता। लेकिन टाटा के केस में ऐसा नहीं था, क्योंकि टाटा ने सब कुछ खुद से ही करने के बजाय उसे पूरा डिवाइड कर दिया था, लेकिन वो सब था टाटा के ग्रुप के ही अंदर। इसकी वजह से वो क्वालिटी के ऊपर भी फोकस कर पाए। अगर हम टाटा नेक्सॉन ई वी का एग्जांपल लेके देखें तो टाटा नेक्सॉन जो पूरी सक्सेसफुल हो गई थी, टाटा ने उसका ही पूरा मॉडल उठा के उसे मॉडिफाई करके ई वी बनाया, बजाय उसे ज़्यादा मॉडिफाई करके नया डिज़ाइन बनाने में ज़्यादा पैसे और रिसोर्सेज लग जाते। फिर उसके बाद टाटा के अलग अलग ग्रुप ने टाटा के ई वी सेगमेंट में मदद की, वो कैसे आप देखिए। सबसे पहले अगर हम फाइनेंस के बारे में बात करें तो टाटा फाइनेंस इसे पूरी अच्छी तरह से फाइनेंस करता है, इसकी वजह से कस्टमर को कभी कार लेने में दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद आता है जो टाटा के जो कंपोनेंट होते हैं उसके टाटा ऑटोकॉम पूरा मैनेज कर रही है, इसकी वजह से टाटा हम बोल सकते हैं कि इसमें भी फेल नहीं होगी। चार्जिंग स्टेशन के लिए टाटा ने टाटा पावर के साथ कोलैबोरेशन किया है। बैटरी के लिए टाटा केमिकल है, रिटेल के लिए क्रोमा है और सॉफ्टवेयर के लिए टी सी एस और एलेक्सी तो है ही। इसकी वजह से पूरा जो वर्कलोड होता है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और टाटा जो चाहे उसके ऊपर फोकस कर पा रही है। अगर हम नए सेगमेंट में बात करें तो अभी टाटा कर्व और अवनिया जैसी कई कार आने वाली है और जो भी इन फ्यूचर टाटा की कार आने वाली है वो कुछ ऐसी वैसी डिज़ाइन के साथ नहीं बल्कि पूरी फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन के साथ ही आने वाली है। अब आपको पता चला होगा कि आखिर हर जगह टाटा की गाड़ियाँ क्यों दिख रही है और रिज़ल्ट आपके सामने है कि ऐसा कैसे हुआ है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो या इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इन फ्यूचर आप और किस टॉपिक के ऊपर केस स्टडी देखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो में हमसे कुछ डिटेल मिस हो गई है तो आप हमें कमेंट ज़रूर करिएगा और हमें बताइएगा कि हमसे क्या मिस हुआ है, और हो सके अगर हम तो उसे अगले वीडियो में सॉल्व करने की ज़रूर कोशिश करेंगे।